हेलो नमस्ते बच्चो मेरा नाम है चित्रांगदा और आज मैं आपको सुनाने वाली हूँ एक बहुत अच्छी कहानी कहानी का नाम है अप्खू हुई गुसा इसको लिखा है विनायक वर्मा ने और इल्लस्ट्रेशन भी की है विनायक वर्मा जी ने और इसको इसकी पॉब्लिकेशन हुई है प्रधम भुक्स में आज की कहानी शुरू करते हैं यह है हमारी कहानी अक्कू हुई गुसा ओके स्कूल की घंटी बजी चुट्टी की घंटी सारे बच्चे खुशी से शोर मचाने लगे बस अक्कू को छोड़कर वो बहुत गुसे में थी जब सूरज मुखी के खेतों में से उनकी साइकल गुजरी तो अप्पा ने कहा अक्कू अक्कू देखो कितने सुन्दर सूरज मुखी के फूल है यह बहुत ही पीले हैं इनसे मेरी आँखें चौंद्या रही हैं अक्कू बढ़ बढ़ाए अक्कू देखो देखो जरा माश बंदर अक्कू बुन बुनाई हुर भाग जाओ यहां से भागो हुर लो थोड़ी सी चाज पीलो अप्पा बोले इससे तुम्हें ठंडक मिलेगी हुं अक्कू ने मूँ बितकाया मुझे नहीं पीनी चाज बाच अरे एक घुट पीकर तो देखो हां ठीक है बस एक घुट अक्कू बोली और अक्कू ने एक घुट चाज पीली चाज बिल्कूल बुरी नहीं थी उसने एक घुट और पिया फिर एक और घुट फिर एक और और चाज का गलास खाली हो गया बड़ा खाओगी अप्पाने पूझा ओफ ओ अक्कू फिर से खीजी बस थोड़ा सा अच्छा ठीक है अक्कू ने कहा और जरा सा बड़ा खा लिया अरे ये तो बहुत अच्छा है उसने थोड़ा और खाया एक नन्ना सा गस्सा और और बस प्लेट खाली हो गया शाबाश अच्छी बच्ची अपाने खुश होकर कहा अब मुझे बताओ कि तुम इतना घुसा क्यों हो कुछ नहीं अक्कुने कहा मेरी वज़े से नाराज हो नहीं अम्मा की वज़े से नाराज हो नहीं तो क्या आज स्कूल में कुछ बुरा हुआ है पता नहीं शायद अक्कुने कहा ओ हो तुमारे साथ जो हुआ क्या तुम उसके चित्र बनाना चाहोगी अपाने पूछा यह रहे बढ़िया से कागस और रंग ठीक है अक्कु ने कहा अक्कु ने एक इंट बनाई यह है वो बेकार सी इंट मैं सुभे इसी से टक्राकर गिर गए थी अक्कु ने कहा इस बेकार सी इंट से सुभे मुझे ठोकर लगी थी ठीक कहा तुमने यह तो बहुत ही बेकार इंट है अक्कु ने एक लड़के का चित्र बनाया यह बिकु है बहुत ही बुरा लडका है ensure जब मैं गिरी तब ये मुझ पर हसा था अक्कु ने कहा अरे ये तो बहुत बुरा लड़का है अपपा बोले कोई गिर जाए तो उन पर हसना नहीं चाहिए बुरी बात है फिर अक्कु ने एक इडली की तस्वीर बनाए ये मेरी इडली है अक्कु ने बताया जब मैं उस बे और फिर अक्कु ने एक कववा बनाया ये बड़ा बदमाश कववा है मेरी इडली लेकर ओड़ गया पिचारा बहुत भूका रहा होगा अपपा ने बोला फिर अक्कु ने अपनी टीचर की तस्वीर बनाए ये मेरी टीचर है अमला मिस अक्कु ने कहा जब मैं गिरी तो उठने मेरी मदभ की थी और फिर मुझे लगाया यह तो उनुक्त अच्छा किया अपपा बोले ही हम पर फिर उनोंने मेरे और चुटकी काटी मुझे बिलकुल भी नहीं अच्छा लगता जब कोई नीं गाल बड़ चुटकी काटे अप्सका फोकाल में चुटकी काटने कि तो तुम्हें तकलीफ होई होगी है ना थोड़ी सी लेकिन अब ठीक हो अको ने का चलो अच्छा है देखो तो सही तुमने कितना बढ़िया चुत्र बनाए है अपा ने का तुम वास्तव में कलाकार हो क्या तुम अम्मा के लिए भी कुछ अच्छा सा बनाओगी हां ठीक है अकउबोली और उसमें एक चित्र बनाए है यह यह छोटा साव फ्वेद चुहा है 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 यह एकुछ चित्र बनाया है यहना विफ मैं के बाद है नाया की यह चित्र बनाय और पढ़म औरूर सुरज मुकी उख 15 Working को यह इन पकी और यह कुट्ता है और ये रहा एक मैंधक थोड़ी ही देर में अकु उस बेकार सी इट को भूल गई जिससे टक्राकर वो गिरी थी और उस बदमाश लड़के को भी भूल गई जो उस पर हसा था और इडली चुराने वाले उस बदमीज कोवे को भी भूल गए और तो और अकु ये भी भूल गई कि वो घुसा थी तो बच्चों हमें इस कहाने से ये पता चला कि जब हमें बहुत घुसा आता है और वो नाक पे आके बैठ जाता है तो उसको हम कैसे चू करें जैसे अकु न सकते हैं सबसे पहले सोर जोर से हसे और हवा में अपनी बाहें पहला कर उचलें खूदें धीरे धीरे बहुत धीरे धीरे सांस अंदर खींचे और फिर बाहर छोगें थोड़ा सा पानी या फिर चाच पियें जैसे कि अकुरी चाच पी थी भलका एक टुकड़ा खाएं और या फिर आप जड़ासा गुर भी खा सकते हों अगर आपको मेथा पसंत किसी बड़े व्यक्ति को आप बताएं कि आप चैसा मे Щुसकतर और जासे अपने ऐप अ का कागश पर नहीं लिखना तो आप उसकी व्यक्ति को बता सकते हों और अक उसकी रख मेंचा़ घ्रौइंग जैसे कि अक्कु ने किया मिट्टी के धेर से खेलो और या फिर अपने गुस्ते के बारे में एक गीत बनाओ और उसको खुब जोर-जोर की उची अवाज में गाओ गलाप फाड़ के गाओ और अगर इन में सिख और कुछ भी काम नहीं करता तो आप बंदर की तरह नाच सकते हो यह अगर आप करोगे तो पक्का ही आपका गुस्ता चूँ हो जाएगा तो बचों यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी और भी बहुत कहानिया हैं आप खूब सारी कहानिया पढ़ें और उनसे कुछ सीखें और अपने ममी पापा को भी पढ़कर सुनाएं और इसके अलावा आजकल आप सेफ रहें सुरक्षित रहें तो तेक कैर लॉट्स अव लॉव धेर सारा प्यार बाइब